जैसे आप जानते हैं पिछले साल हमने भारत जुड़ो यात्रा की थी कन्या कुमारी से कश्मीर 4000 किलोमेटर चले और जो नफरत फैलाई जा रही है हिंसा फैलाई जा रही है देश में इसके खिलाफ हम यात्रा की यात्रा में बहुत सारे लोग हमारे पास आए जारकंट से आए और इसा से आए नौर्थी से आए बाकी प्रदेश से आए और कहा देखिए आपने भारत जुड़ो यात्रा कर दी कन्या कुमारी से कश्मीर तक कर दी मगर जारकंट का क्या होगा और इसा का क्या होगा भारत जोड़ो न्याई आक्रा क्योंकि हमें लगता है कि देश के सामने सबसे बड़ा मुद्दा अन्याय का है पांच तरीके के अन्याय हो रहे हैं समाजिक अन्याय आर्थिक अन्याय युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है महंगाई बढ़ती जा रही है पब्लिक किसानों के खिलाफ अन्याय और श्रमिक जो हमारे मज़दूर है उनके खिलाफ अन्याय तो ये पांच अलग अलग तरीके के अन्याय के खिलाफ हम लडने निकले हैं और भारो जो भारत जोड़ा का कॉंसेप भी इस यात्रा में है अब आप कुछ सवाल पूछना चाहें ज कुछ लोग मतलब राहूल गांदी कि देखिए कि सवाल सब के सामने है कि प्रधान मंत्री आपको अपने आपको बीजी कहते हैं और फिर बीच में थोड़े कन्फूजन में आ गए थे पहले कहते थे मैं ओ भीजी हूं बीच में कहने लगे कि हिंदुस्तान में सिर्फ दो जात है एक अमीर गरीब तो उनको पहले तो यह डिसाइड करना है कि जात हिंदुस्तान में है या नहीं है और दूसरी बात चाहिए हैं या ना है हिंदुस्तान के 50 प्रतिश्रद लोग तक्रीबन 50 प्रतिश्रद लोग के हैं गलत 15 परसेंट हैं आदिवासी 8 परसेंट हैं हम चाहते की जाती जनगर्ना हो हम चाहते हैं जिसकी जितनी अबादी है देश को पता लगे आज ओबिसी वर को यह नहीं मालूम कि ओबिसी कितने है देश में यह जरूरी क्यों है क्योंकि अर्मेन को भागीदारी देना चाते हैं तो सबसे पहले इनकी गिंती होनी है तो प्रधान मंत्री जो भी कहना चाहते कहें मगर जाती जनगर्ना जल्दी से कर दें और उससे घबराएना दूसरी बात जो हमने 2011 में सर्वे किया था उस सवाल देखिए यह सवाल एक रियक्ति का नहीं है यह सवाल हिंदुस्तान के करोड़ों गरीब लोगों का है तो भाचन में प्रधान मंत्री का यह कहना कि मैं OBC हूं या मैं OBC नहीं हूं यह रेलेवंट ही नहीं है रेलेवंट यह है कि इस देश के कितने लोग OBC है वो रे इस देश को चलाते हैं उनका उधारन दिया उधर आपको सिर्फ तीन मिल रहे हैं अब हेल्थ केर सिस्टम में एडूकेशन सिस्टम में आपको OBC डले ट्राइबल नहीं मिलेंगे तो मैं यह सवाल उठा रहा हूं इस एक पूर रची करूए प्रची कि दो नहीं कि अप्तिव प्रची कि अ मुखफ नहीं नहीं प्रची, एस रहा हूं कि नहीं डूपति अच्छी तो मुखेशन सिस्टम मपागी मपताजी वही बेका प्राट कर फिलाीज pact लिए लाइने मस्ट लाइन determiningो ** प्राट करें लाइने की लेका को क कीुफे ले इसबलों कि दॉआयज अध्य लकार मैं कार लिएทग किकुमार अप्रा मुआ यहीं लाइने bisous वा confirming sure आई तो जिजिए एभार में भायां लाइए, जुझ जञिए वीज़्गी है। आपको उट्याटनेश हार लाइवाट कि अभारूम्ट टुछ आप टुछाइट है। So, there is posturing, and that is normal. And, sir, if your party gets the maximum number, in the coming full... You have asked the question. Thank you. JHA, ORM, Umbun, KhaDi, Yim, KhaDi, Andhra, Isra. The year, the first way it has travel. It mangles. It is their travel. कि यह आप लोकल लोकल आंसर कीज़े लोकल क्वेस्चिन है लोकल आप लेकर के चल रहे हैं उसका क्लियर है यह बहुत सारी चीज़े यहां स्टेट लेवल पे होनी चाहिए यह आप एक तरफ कहते हैं कि इनको भी रख लेना चाहिए वो कहते हैं कि नहीं हम पहले से हैं और नया नहीं होना चाहिए तो उन दोनों का सामझे से बिठाने का काम चल रहा है उसके भी रिपोर्ट के लिए और केश्व महतों कमलेश आपके मोलवासी के हो गए उधर आदिवासी समुदाय से काली चर्ण मुन्ना हो गए उनकी कमीटी बनी है वो फैक्ट देगी उसके बाद हम लोग डिपोर्ट करें तो आपको ब्रॉडली मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि जो हमारी सरकार है और कि मुझे शुरुआत से आज तक ट्राइबल लोगों ने कहा है कि हमारी जो सरकार है वो ट्राइबल फ्रेंडली सरकार है गरीबों की फ्रेंडली सरकार है और जो बीजेपी की सरकार थी वो एंटी ट्राइबल सरकार थी और उन्होंने जो आदिवासियों के साथ जमीन के सा किया वो सारे के सारे आधिवासी बोल रहे हैं कि बहुत बड़ा अन्याई किया था थैंक यू वह उन्होंने आपका जवाब दे दिया आपके तेलंगाना के सीम कहते हैं कि बिहार और जारखन के लोगों को इमिलेट करते हैं कि ये लेबर के डियेने से आते हैं उन्होंने में लेबर होना तो किसी खास वर्ग को बुश्च करने के लिए किसी खास को नाराज करना और जब भारत एक हो उसमें उबी, सी, एस्ट, करके बात करना, यूनाइट करके बात नहीं करना लगता है, वैसे वाकरी में भारत जुड़ेगा, मंदूत होगा, वैसे ही जुड़ेगा, क्यूंकि देखिए, सवाल नियायक है, जैसे मैंने पहले बोला, आप मुझे बताइए, हिंदुस्तान के टॉप 200 कॉर्परेट मुझे बता दीजिए, OBC मालिक का नाम बता दीजिए, अभी बता दीजिए, आप अधानी का नाम सुने है, टाटा का नाम सुने है, बिरला का नाम सुने है, मुझे एक नाम बता दो, OBC नाम मुझे एक बता दो, बोलो ना, ने बोलो, ने आप बोलो पहले, आपके मीडिया आउसें एक दलित या एक आदिवासी मालिक का नाम मुझे बता दो बोलो नहीं नहीं सवाल यह नहीं सवाल वो उसका भी मैंने सुनिये बात सुनिये न आपने मुझे सवाल पूछा तो मैं आपको जवाब दे रहा हूं कि सवाल जाती जंगर्नका सिर्व नहीं है सवाल यह कि इस देश में हिस्सेदारी किसको मिल रही है कि कॉर्परेट सेक्शन में मैंने आप से पूछा 200 सबसे बड़ी कंपनिया हैं 500 ले लिए उसमें से आप उनके मैं सीनियर मैनेजमेंट में आप मुझे ओबीसी नाम दे दो कि अबनेः दोगा आप नहीं दे पाओक ये क्यूंकि वहां है हिमें मेडिकल सेक्टर में आप मैं पूछता हूं आप से प्राइवट मेडिकल सेक्टर में वहां नीन दे पके प्राइविए आते हैं उधर 90 लोग है आई एस ओफिसर उसमें से तीन होब इसी वर के लोग है है पांच परसेंट बजट का उन पर कंट्रोल कोने में बैठे रहते हैं अबादी 50 परसेंट है तो अगर आप लोगों के साथ अन्याय करेंगे हर कदम पर न्याय करेंगे तो भारत कैसे जुड़ेगा कर आप क्या कह रहे है और बी जबля वह क्या कह रहे है अन्याय होना चाहिए है ओवी सुबर का जो हर अगयए उसको मिल्गे नहीं चाहिए दलित वर्ग जो है आदिवासी वर्ग जो है उसका हक नहीं मिलना चाहिए कैसे चुड़ेगा भारत इसलिए हमने न्याय शब्भारत जोड़ो शब्द के बीच में रखा है अन्याय के भारत में भारत जुड़ी नहीं सकता अब मैंने आपसे पूछा 200 कॉपरेट्स हैं आप मुझे एक नाम नहीं बता पारें मैंने आपसे पूछा भई ठीक है आप कॉपरेट का शाए जानते नहीं हो बड़ी बड़ी मीडिया कंपनी मुझे एक नाम दे दो अच्छा छोड़ो आप रिपोर्टर में से मुझे दिखा दो आदिवासी कौन है हाथ उठाव ना कि कहा है आप यहां मुझे दलित दिखा दो आएक है संपल संपल रख रख है कोने में तो देखिए देश के सामने सबसे बड़ा मुद्दा अन्याय का है और सबसे बड़ा सबसे बड़ा अन्याय कि दले तादिवासी पिछणों के खिलाफ हो रहा है कि इसलिए मैं इसको रख रहा हूं और इसलिए मैं जाती जनगाना के लिए लड़ रहा हूं और मैं पीछे हटने वाला नहीं हूं प्रदानमंत्री जो भी कहे एक एक बिनिट एक नुद आउंग लड़ भी और मैं पीजियोग जोग इस फीचिवी से लड़ टे लिट सा तेन Υीचा वीद भी घख लिल येस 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 आया को तो नहीं कीन की ये वह विप्ले ग्राइव था का अपरा था और मैंगा एगे आप देदो यह आपके हाथ से खाळा प्रूमालिक ने उसको दिया वो खा गया को इसमें मतलब इसू क्या है कुट्टे को लाया मेरे पास कुट्टा घबराया हुआ था मैंने उसको खाने खाने को दिया वह का पर रहा था एसे फिर मैंने का भई आप खिला दो उसने खिला दिया कि अब्सें क्या है यह सच मुझे बीजेपी के लोगों को कुट्टों से सब्सेशन क्या है कुट्टों ने क्या बगाड़ा है कि अब यह देखे जो जो कलपना जी के साथ बाचीत हुई वो तो मैं पब्लिक ली नहीं बोलूंगा वो तो कॉंफिदेंशल बाचीत हुई है यह कहूंगा कि जो उनके पति के साथ किया जा रहा है वो अन्याय है वो ठीक नहीं है यात्रा में हम बहुत सारे लोगों से मिले हैं किसानों से मिले हैं आदिवासियों से मिले हैं गरीब लोगों से मिले हैं और बहुत सारा इंपुट हमने लिया है और मैं सोच रहा हूं कि दो-तीर मुद्दों पर चीफ मिनिस्टर से मैं बात करूं और उनको अप्राइज करूं कि हमें लगता है कि इन इन चीजों पर थोड़ा फोकस होना चाहिए जमीन का मामला है सरना कोड का मामला है तो ऐसे काफी मामले कि यह किस यह आपको किस ने बता है आप फैक्स चेक करके आओ भाईया हमने जाती हैं आप अपने फैक्स ही नहीं जानते हैं कि contenidoAll right है कि का हमने का सब्री है किया उसके हमने आख्रें निकालेb कोईलेंशन में हमारा डिस्कसिन हुआ और कोईलिशन में वो डिस्कसिन में झाल्き और विक कशेड़क है तो श्जरा जनगर के भ woman pieisinा हम लागू करदेंगे ते फरी दिश है और फिक यहा फिक जैए तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर आए उन्होंने मुझे कहा कि तेलंगाना में काम शुरू है जहां भी हमारी सरकार है कि हम जाती जन्गानगा कर रहे हैं 50% का जो क्याप लगाया है अर्टिफिशल क्याप लगाया है अनफेर क्याप लगाया है इसको हम हटा देंगे रेजर्वेशन का जो 50% का कैप हैं इसको खतम कर देंगे और आदिवासी जो है और दलिज जो है उनके रेजर्वेशन को प्रोटेक्ट करके हम पिछे वर के लोगों को रेजर्वेशन दें और और आकरी बात सुनिए जो जो इसमें दो चीज़ें हैं और एक है कि जनरल कास के भी गरीब लोग है ठीक है तो उनको भी नहीं छोड़ना है और सबसे जरूरी बात कि जो छोटे बिजनेसे हैं स्मॉल मीटियम एंटरप्राइज हैं उनको पूरा का पूरा सपोर्ट हम देंगे नोट बंदी ने जी एस टी ने इन लोगों को खतम कर दिया है तो जो रोजगार क्रियेट करते थे जो देश को रोजगार देते थे उनको नरेंद्र मोधी जी ने अदानी जी ने नोट बंदी जी एस टी लागों करके उनको खतम कर दिया है तो हम सबसे पहले जी एस टी को बदलेंगे ठीक है नोट बंदी के बारे में कुछ नहीं कर सकते हो त तो नरेंद मोदी जी ने कर दिया तो जी एस्टी को बदलेंगे उसके बाद हम एक निया financial plan small or medium businesses के लिए लागू करेंगे और उसमें हम मारा focus होगा कि पिछरे वर के लोग गलित वर के लोग अधिवासी वर के लोग गरीब लोगों को full benefit हमारी देखे मैं यात्रा में हूँ हमारी अगर आप EVM पे position समझना चाहते हैं हमारे पास हमने publicly declare कर रुक है जहराम जी आपको आपको उसका पूरे देश में ED, CBI, Income Tax, Opposition पर आकरबन कर रही है institutions का misuse हो रहा है जबरदस तरीके से misuse हो रहा है यह reality है आज की politics को कोई problem नहीं है उन्होंने यहाँ कोशिच की सरकार के जाने की कोशिच की हमने रोक दिया तो हम लड़ते रहेंगे मगर यह सचाई है की चाहे वो election commission हो चाहे वो agencies हो चाहे वो bureaucracy हो चाहे वो police हो इन सब का misuse हो रहा है पूरे देश में misuse हो रहा है अधी आखी दो सवाब में अधी दो सवाब हो गया है आखी दो सवाब मेरा सवाल है इसले दस सालों से कोई sensex नहीं हुआ है जिस पर में sensex जन्गनना नहीं हुई है और जन्गनना से यह आकड़े नहीं हा रहे है उच राजियों में बिहाद में कराया और जहर खंड़ा भी मेरा यह सवाल है कि आपने समाज इतना है कि नहां पाच जिन्या की बात कि मैं आपके सरकार दोरा एक कानून बनाया हुआ था बन अधिकार बिल्कुल लेकिन बन अधिकार कानून लागू करने बरतमान सरकार कहीं न कहीं कमजोर पड़ी है और काफी सारे लोग को जो आदिवासी बन शेद्र मेला हने वाले आदिवासी है उसका बन पढ़ता ऐसे ही देखिए यह इसके बारे में काफी बात्चीत हुए यात्रा में यह कहना कि forest rights act को implement नहीं किया जा रहा है यह गलत है ज़रूर थोड़ी कमिया है उनको ठीक किया जा सकता है और उनको हम ठीक कर देंगे फरक समझे जो गरीब था जो आदिवासी हैं दलित हैं वो पिछली सरकार को एंटी दलित एंटी आदिवासी मानते हैं आज एंटी दलित एंटी आदिवासी सरकार नहीं है जमीन का मामला ज़रूरी मामला है और आपने जो पॉइंट उठाया है मैं भी यह पॉइंट चीफ मिनिस्टर्स के किस साथ उठांगा अखरी सवाल एक हो गया पहले आप मेरा जवाब दीजिए ना आप दोफ पूछ र इस प्रोसेस है ठीक है यह प्रोसेस चल रहा है इंडिपेंडेंस के पहले से चल रहा है और इस प्रोसेस के सबसे बड़े कदम कॉंग्रेस पार्टी ने लिए हैं आजादी के लिए हम लड़े हरी करांती हमने दी सफेद करांती हमने दी एजुकेशन सिस्टम हमने लागू किया जंता के साथ मिलकर केले कॉम रेवलूशन हमने किया तो अब हमने एक नई कमी देखी है उसको हम बदलना चाहते हैं उसको हम ठीक करना चाहते हमें साफ दिख रहा है कि देश में पिछणों के खिलाफ गल्यतों के खिलाफ आदिवा इसके बाद काम शुरू होगा कि इस कदम से देश को पता लग जाएगा किसकी कितनी अबादी है गिंती हो जाएगी जैसे मैंने कहा देश का एकसरे हो जाएगा सब को पता लग जाएगा ओपी सी को पता लग जाएगा कि मीटिया में तो हमारा कोई आदमी नहीं है एक भी कॉर्परेट में हैं चिक सब्सक्राइब तो दूद का दूद पानी ए और पानी उला उसके बाद काम शुरू होगा उसके बाद मझाण फी था थैंक यो अच्छा वजा आपसे बात करके है। लिए अशल एक आप ढहर करके दो लिए कान सबस्क्राइब